आप देख सकते हो हमने ये वाला cake घर पे बनाया जो कि बहुत ही सुपर delicious cake है। आप घर की चीज़ों से बना सकते हो, ना हमने इसमें बटर ऐड किया ना vinilla essence. आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से बेक हो गया, इवन बहुत टेस्टी। चलो हम भी इसे घर पे बनाते हैं। हाय frnds, mai hu roshni और मेरे किचन में आपका स्वागत है। तो हम cake बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आप देख सकते हो मैंने आधे कटोरी से कम दही लिया और आपको फ्रेश दही लेना है, खट्टी नहीं होनी चाहिए। अब मैं ये इसके अंदर ऐड करके हमें इसे बहुत अच्छी तरीके से फेंट लेना है, जिसके इसके अंदर लम्स नहीं होने चाहिए। आप देख सकते हो मैंने इसे बहुत अच्छी तरीके से फेंट लिया है। अब आपको करना क्या है, अब ये शुगर है जिसको मैंने पीस लिया है, ये चीनी है, शक्कर है। अब ये ये ग्लास से कम है, वन ग्लास से कम है ये, it means ये पाव किलो से कम है। अब मैं वो ऐड कर दे रही हूँ, आप थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हो, आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप थोड़ा ज़्यादा ऐड कीजिए। अब इसे भी हमें बहुत अच्छी तरीके से फेंट लेना है, इसके अंदर ये दिखना नहीं चाहिए। अब आप देख सकते हो मैंने इससे भी बहुत अच्छी तरीके से फेंट लिया है और इसमें चीनी का पता नहीं चल रहा है। अब मैं इसके अंदर क्या ऐड करने वाली हूँ, ये क्या है, ये ऑयल है, रिफाइंड नॉर्मल ऑयल है और ये आधे ग्लास से, सॉरी आधे कप से थोड़ा ज़्यादा है। अब मैं वो उसके अंदर ऐड करके इसे बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। अब आपको बहुत अच्छी, अब आप देख सकते हो मैंने इसे बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है ये। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसके अंदर सूजी ऐड करना है। ये जो सूजी है इसको मैंने एक बार मिक्सी में पीस लिया था, आपको भी इसे अच्छी तरीके से पीस लेना है जिससे हमारा cake सॉफ्ट होता है। और ये पाव किलो है, मीन्स वही वाले ग्लास से ये एक ग्लास है। अब मैं इसके अंदर ये ऐड कर देती हूँ और हमें इससे भी बहुत अच्छी तरीके से एक डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से फेंटना है। आप देख सकते हो मैं इसे अच्छी तरीके से फेंट रही हूँ और ये फेंट के हो गया है। इसके अंदर आप देख सकते हो ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है, तो हम इसके अंदर इसकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने के लिए हम इसके अंदर दूध डालने वाले। तो मैं इसके अंदर देख सकते हो आप थोड़ा थोड़ा दूध हमें जैसा लगेगा हम उस हिसाब से डालेंगे। अब इससे भी अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी अब कैसी होगी, हमें भी बिल्कुल इस तरीके की कंसिस्टेंसी ही चाहिए। अब मैं इसके अंदर ये बेकिंग पाउडर है, बहुत ही नॉर्मल इजीली और बहुत ही सस्ते में मिल जाता है। आप बीस रुपये की अगर पैकेट लेंगे, बीस पंद्रह बीस की, तो वो दो तीन महीने आराम से चल जाता है। तो कोई ज़्यादा ये महंगी, महँगा नहीं होता है। तो अब मैं इस एक ग्लास सॉरी एक चम्मच है तो मैं वो ऐड कर दे रही हूँ अब इसके अंदर। अब मैं इसके अंदर बेकिंग सोडा ऐड कर रही हूँ। वो बेकिंग पाउडर था, ये बेकिंग सोडा है जो कि ये आधे चम्मच के करीब है, आधे चम्मच से थोड़ा कम है। अब वो भी हमें बहुत अच्छी तरीके से क्या करना है, मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हो मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैं बस कलर लाने के लिए ये दूध के अंदर मैंने कलर ऐड किया था, मैं वो ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको नहीं ऐड करना है तो मत ऐड कीजिए, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। एक्चुअली में मेरा आज भाई का बर्थडे था तो मैं सोची थोड़ा टेम्पटिंग दिखेगा तो इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। तो हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है ऐड करके। आप देख सकते हो मैंने मिक्स कर लिया है। अभी हमें क्या करना है, अब हमें इसे थर्टी मिनट्स के लिए साइड में रखना है जिससे हमारी सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। आप देख सकते हो तीस मिनट हो गया है, सूजी हमारी फूल भी गई है और ये थोड़ी ठीक हो गई है, थोड़ी गाढ़ी लग रही है। तो इसको फिर से कंसिस्टेंसी को अच्छे से करने के लिए हम इसके अंदर फिर से अभी मिल्क ऐड करेंगे। तो मिल्क आप उतना ही ऐड करें जितना आपको ऐसा लगे कि अब ठीक हो जाएगा कंसिस्टेंसी। तो अब मैं इसके अंदर देख सकते हो आप थोड़ा सा मिल्क ऐड कर दी हूँ। अब मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। आप देख सकते हो कंसिस्टेंसी हमारी किस तरीके से हो गई। आपको भी बिल्कुल इसी तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए। और ये टूटी फ्रूटी अब मैं ऐड करने वाली जो कि मैंने खुद घर पे बनाया है। आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से हुआ है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपके लिए ये वीडियो जल्दी ही अपलोड करूँगी। तो अब मैं इसके अंदर ये टूटी फ्रूटी भी ऐड कर देती हूँ और इसे अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर देते हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसे टोप के अंदर ऐड कर देना है और आपको ध्यान रखना है, मैंने ये ऑयल लगाया है टोप के अंदर। और आपको ये बात का ध्यान रखना है कि जो आपका टोप है उसका जो नीचे का भाग है वो थोड़ा मोटा होना चाहिए, जिससे हमारा cake जलेगा नहीं, क्योंकि हम इसे तवे पे बनाने वाले जो बहुत ही इजी है, हमें कुछ इसके अंदर नमक वमक ऐड नहीं करना। तो ठीक है, अब मैं इसके अंदर इसको ऐड कर दे रही हूँ इस बैटर को। हम इसे तवे पे बहुत ही आसानी से बना देते हैं। हमें डायरेक्ट टोप को सिर्फ तवे पे रखना है और बस ध्यान देना है कि हमें इसे जलाना नहीं है, इसलिए मैंने बोला आपको थोड़ा थिक टाइप में जो थोड़ा मोटा होगा टोप का तलवा वो लेना है। आप देख सकते हो मैंने इसे अच्छे से ऐड कर दिया है। अब मैं ऊपर से टूटी फ्रूटी ऐड कर दूंगी ताकि जब वो बन जाएगा उसके बाद वो और भी टेम्पटिंग दिखेगा। तो आप देख सकते हो अब मैंने इसके लिए एक तवा ले लिया है, नॉर्मल तवा है जो आपके घर पे भी होता है। इसे हमें आप चाहो तो आप कुकर में भी बना सकते हो, आपको सिर्फ उसके अंदर कोई स्टैंड रख के वो चीज़ को आप कुकर में रख सकते हो। तो मैं इसे अभी गर्म होने देती हूँ सात मिनट के लिए। इसे हाई फ्लेम पे मैं तवे को गर्म होने देती हूँ, उसके बाद हम इसके ऊपर हमारा cake बनाने वाले हैं।
आप देख सकते हो सात मिनट हो गया है, तवा बहुत अच्छी तरीके से गर्म भी हो गया है। अब हमें क्या करना है, हमें टोप को इसके ऊपर रखना है और मैंने गैस के फ्लेम को मीडियम पे रखा है और हमें बीस मिनट के बाद इसे एक बार देख लेना है। आप देख सकते हो हमें बीस मिनट के बाद एक बार देख लेना है कि हमारा cake किस तरीके से हुआ है। अभी मैं इसे ढक के रख देती हूँ साइड में और इसके ऊपर हमें कोई भी ऐसी वजन चीज़ रख देनी जिससे भाप नहीं निकलेगा। अब हम बीस मिनट के बाद इसे फिर चेक कर लेंगे। हमारा बीस मिनट हो गया, मैं इसे खोल के दिखा देती हूँ आपको। आप देख सकते हो हमारा cake बहुत अच्छी तरीके से फूल गया है, लेकिन ये अभी हुआ नहीं है। इसके ना आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा पानी रह गया है, तो उसे भी हमें सही करने के लिए अब हमें इसे फिर से दस मिनट के लिए हमें एक बार रखते हैं इसे। और अभी गैस के फ्लेम को मैं लो कर देती हूँ। आप लो फास्ट पे रखिए, लेकिन मीडियम से थोड़ा कम रखिए। तो दस मिनट के लिए आप इसे लो फ्लेम पे रख दीजिए, बिल्कुल ही लो पे रख दे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। अब मैं इसे फिर से ढक देती हूँ। अभी हम दस मिनट के बाद, दस मिनट हो गए, अब हम फिर से इसे एक बार देख लेते हैं। आप देख सकते हो हमारा cake थोड़ा सा और फूल गया है, लेकिन अभी ये हल्का सा ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर पानी है। तो हमें क्या करना है, हमें इसे फिर से दस मिनट के लिए इसे रखना है। वो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हो जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हो अभी मैं इसके अंदर स्पून अगर ऐड कर रही हूँ तो आप देख सकते हो वो स्पून के अंदर थोड़ा सा ऐसा लग रहा है, मीन्स कि ये अच्छी तरीके से नहीं हुआ है। और अराउंड फोर्टी मिनट्स में हमारे cake बेक हो जाएगी। तो ये अभी उसका थर्टी मिनट्स हुआ है, तो हम दस मिनट के लिए इसे और रखेंगे। तो मैं इसे ढक करके रख देती हूँ। आप देख सकते हो दस मिनट हो गया है। अब हम cake को देख लेते हैं। आप देख सकते हो हमारा cake बहुत अच्छी तरीके से हो गया है। वो आपको स्टार्टिंग में ऐसा लगता होगा कि थोड़ा बहुत पानी है, तो वो ऐसा कुछ नहीं है। आधे घंटे जब आप उसे गैस के फ्लेम को बंद कर दोगे तो वो ठीक हो जाएगा। आप देख सकते हो स्पून में थोड़ा सा भी वो लग नहीं रहा है। It means हमारा cake बहुत अच्छी तरीके से बेक हो गया है। आपको अभी गैस के फ्लेम को बंद करना है और इसे आधे घंटे के लिए ठंडा होने तक रखना है। जब तक वो ठंडा ना हो जाए आपको उससे नहीं निकालना है। अब आप देख सकते हो आधा घंटा हो गया है। अब मैं इसे आपको एक प्लेट में निकाल के दिखा देती हूँ। इसके लिए सबसे पहले मैं एक आ, ये चाकू है, हमें उससे साइड से अच्छे तरीके से निकाल लेना है ताकि हमारा cake वहाँ से निकल जाए। और ये बहुत इजीली तरीके से निकल जाएगा क्योंकि हमने इसके अंदर ऑयल लगाया था। आप चाहो तो आप मैदा भी उस वक्त लगा सकते हो। अब मैं इसके अंदर इसको उल्टा करके हमें इसे एक दो बार टैप करना है टोप को। आप देख सकते हो टैप, आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर हमारे cake के ऊपर आया, ब्राउन कलर टाइप में। और आप देख सकते हो नज़दीक से इसके बहुत ही मस्त दिख रहा है, टेम्पटिंग दिख रहा है। अब आप, अब मैं इसे सीधा कर देती हूँ और ये बहुत ही स्पॉन्जी भी हुआ है।
अब आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से बेक हो गया है और इसके साइड में जो कलर आया है वो बहुत ही सुपर्ब डिलीशियस लग रहा है। इवन वो खाने के बाद भी बहुत अच्छा लगेगा। तो अब मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ कि ये हमारा अंदर से किस तरीके से दिख रहा है। Happy birthday. <laughs> ओके, आप देख सकते हो मैं इसे कट कर दे रही हूँ। अभी आप इसे नज़दीक से देखिए कितना स्पॉन्जी cake हुआ है, जो बहुत अंदर से बहुत अच्छी तरीके से हो गया है। इवन वो प्लस स्पॉन्जी भी हुआ है और हमने इसके अंदर कुछ ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया है। अब मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ, आप देखो कितनी अच्छी तरीके से अंदर से भी सॉफ्ट सॉफ्ट हुआ है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब मुझे ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं।